नमस्कार, मैं Dr. Neelam Chaudhary, assistant professor, government law college, Ajmer. आज हम बात करेंगे एलएलबी थर्ड ईयर के fourth paper labour and industrial law second के बारे में। अभी जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 से संबंधित है, जिसे the employees state insurance act 1948 कहा जाता है। इस अधिनियम में पिछली क्लास में हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से और कब ये अधिनियम शुरू हुआ, कहाँ कहाँ पर इसका विस्तार है। उसके बाद हम लोग सेक्शन टू डेफिनेशंस पे आए थे, जिसमें हम लोगों ने कुछ परिभाषाओं के बारे में बात की थी। उन्हीं परिभाषाओं को आगे हम कंटिन्यू करते हैं सेक्शन टू क्लॉज सेवन के साथ। इस परिभाषा में बताया गया है ड्यूली अपॉइंटेड मीन्स सम्यक रूप से नियुक्त, जिसका तात्पर्य है कि इस अधिनियम के उपबंधों या इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों या विनियमों के अनुसार नियुक्त कोई भी व्यक्ति, तो उसे हम लोग ड्यूली अपॉइंटेड या सम्यक रूप से नियुक्त कहते हैं। अगली जो परिभाषा है वो बताती है एम्प्लॉयमेंट इंजरी के बारे में, मतलब नियोजन करते के दौरान या काम करते हुए दौरान अगर किसी को नियोजन क्षति कहा जाएगा तो वो कौन सी होगी। तो इसमें कहा गया है कि नियोजन क्षति से अपने ऐसे नियोजन से जो बीमा योग्य नियोजन हो और उसके अनुक्रम में उद्भूत दुर्घटना से या उपजीविका जन्य रोग से कर्मचारी को कारित वैयक्तिक क्षति अभिप्रेत है, चाहे वह दुर्घटना या उपजीविका जन्य रोग भारत की प्रादेशिक सीमाओं के भीतर हुई हो या लगा हो या बाहर हो। तो इसमें बताया गया है कि जो एम्प्लॉयमेंट इंजरी है वो जब भी कोई जो एम्प्लॉय है वो अपने काम के दौरान अगर कोई दुर्घटना उसके साथ होती है या फिर वो इस तरीके का कोई काम कर रहा है जिसकी वजह से उसे कोई बीमारी हो जाती है तो उसे एम्प्लॉयमेंट इंजरी कहा जाता है। अगली जो परिभाषा है वो एम्प्लॉय की है कि कर्मचारी किसे कहा जाएगा। तो इस परिभाषा के अनुसार कर्मचारी से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जो किसी ऐसे कारखाने या स्थापन में जिसे यह अधिनियम लागू है या उसके काम के संबंध में मजदूरी पर नियोजित है और जो उस कारखाने या स्थापन के किसी काम पर या उस कारखाने या स्थापन के काम के आनुषांगिक या प्रारंभिक या उसके संबंध में किसी काम पर प्रधान नियोजक द्वारा सीधे नियोजित है, चाहे ऐसा काम कर्मचारी द्वारा कारखाने या स्थापन में किया जाता हो या वह अन्यत्र और किसी जगह पर किया जाता हो। दूसरे व्यक्ति जो कर्मचारी की परिभाषा में सम्मिलित हैं वो है जो अव्यवहित नियोजक द्वारा या उसके माध्यम से कारखाने या स्थापन के परिसर में या प्रधान नियोजक या उसके अभिकर्ता के पर्यवेक्षण मतलब सुपरविजन के अधीन ऐसे काम पर नियोजित हैं जो मामूली तौर पर कारखाने या स्थापन के काम का भाग है या जो कारखाने या स्थापन के काम का भाग है या जो कारखाने या स्थापन में किए जाने वाले काम का प्रारंभिक है या उस कारखाने या स्थापन के नियोजन का आनुषांगिक है। अथवा जिसकी सेवाएँ प्रधान नियोजक को उस व्यक्ति द्वारा अस्थायी रूप से उधार या भाड़े पर दी गई है, जिसके साथ उस व्यक्ति ने जिसकी सेवाएँ इस प्रकार उधार या भाड़े पर दी गई हैं, कोई सेवा संविदा करके रखी गई है। और इसके अंतर्गत ऐसा व्यक्ति भी आता है जो कारखाने या स्थापन के या उसके किसी भाग, विभाग या शाखा के प्रशासन से या उस कारखाने या स्थापन के लिए कच्चे माल के क्रय से या उसके उत्पादों के वितरण या विक्रय से संबंधित किसी काम पर मजदूरी पर नियोजित हो। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ काम करने वाले ही कर्मचारी जो हैं वो कर्मचारी की कैटेगरी में नहीं आते हैं जो कि किसी कारखाने या उसके प्रीमाइसिस परिसर में काम कर रहे हैं। यहाँ पे अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो किसी कारखाने या किसी भी उसके परिसर में किसी भी कच्चे माल को किसी इस्टेब्लिशमेंट या फिर फैक्ट्री के किसी भी उसको कच्चे माल को ख़रीदने के लिए अगर काम पे लगाया गया है तो वो भी कर्मचारी की परिभाषा के अंदर आता है। या फिर अगर किसी सामान को तैयार करने के बाद अगर वो उसके किसी भी तरीके के वितरण से संबंधित किसी काम में लगाया गया है, उसे भी इस परिभाषा में रखा गया है। ऐसे व्यक्ति को भी इस परिभाषा में रखा गया है जो कि शिक्षु अधिनियम 1961 के अधीन नियुक्त किए गए एक शिक्षु न होने के कारण एक शिक्षु की हैसियत से नियुक्त किया गया कोई व्यक्ति या स्थापन के स्थायी आदेशों के अधीन लेकिन सम्मिलित नहीं करता, किंतु इसके अंतर्गत जो नीचे कैटेगरी दी गई है उन लोगों को इसके अंतर्गत नहीं रखा गया है, जिसमें भारतीय नौसेना, सेना या वायुसेना का कोई सदस्य अथवा इस प्रकार नियोजित ऐसा व्यक्ति जिसकी मजदूरी अतिकालिक काम के लिए पारिश्रमिक को छोड़कर ऐसी मजदूरी जैसा कि केंद्रीय सरकार द्वारा विहित किया जाए मासिक से अधिक हो। परंतु ऐसा कोई भी कर्मचारी जिसकी मजदूरी अतिकालिक काम के लिए पारिश्रमिक को छोड़कर अभ्युदय कालावधि के आरंभ के पश्चात न कि पूर्व किसी भी समय ऐसी मजदूरी जैसा कि केंद्रीय सरकार द्वारा विहित किया जाए मासिक से अधिक हो जाए, उस कालावधि के अंत तक कर्मचारी बना रहा, बना रहेगा।
अगली जो परिभाषा आती है वो दो दस में दी गई है और इसमें बात करते हैं हम लोग एग्जम्प्टेड एम्प्लॉय के बारे में कि छूट प्राप्त कर्मचारी कौन होता है। तो इस परिभाषा के अनुसार छूट प्राप्त कर्मचारी वह कर्मचारी होता है जो कर्मचारी अभिदाय देने के लिए इस अधिनियम के अधीन दायी नहीं है। मीन्स कोई भी ऐसा एम्प्लॉय जो कि इस एक्ट में किसी भी प्रकार के पे को पाने के लिए एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूशन के लिए अधिकार नहीं रखता है तो हम उसे एग्जम्प्टेड एम्प्लॉय कहते हैं। अगली जो परिभाषा है वो कुटुंब यानी कि परिवार के बारे में बताती है कि परिवार किसे कहेंगे, कुटुंब किसे कहा जाता है। तो कुटुंब एक बीमाकृत व्यक्ति के निम्नलिखित रिश्तेदार में सभी या उनमें से किसी से अभिप्रेत है। Family means all or any of the following relative of an insured person. और कौन-कौन व्यक्ति उसमें आते हैं तो नीचे एक सूची दी गई है। उस सूची के सभी व्यक्ति इस कुटुंब की परिभाषा में सम्मिलित हैं, जिसमें सबसे पहले बात की गई है स्पाउस के बारे में, यानी कि पति या पत्नी। यदि कोई आ, मेल काम कर रहा है तो उसकी पत्नी कुटुंब की परिभाषा में आएगी, और अगर कोई फीमेल एम्प्लॉय है तो उसका जो हस्बैंड होगा वो कुटुंब की परिभाषा में आता है। दूसरा इसमें बताया गया है ए माइनर लेजिटिमेट और adopted child dependent upon the insured person. कोई भी ऐसा अप्राप्तव्य मतलब जो कि माइनर है, धर्मज या बीमाकृत व्यक्ति पर आश्रित रहने वाला कोई व्यक्ति, और इसमें लेजिटिमेट और अडॉप्टेड दोनों ही तरीके के व्यक्ति आते हैं। अगला जो इसमें आता है वो है एक शिशु जो बीमाकृत व्यक्ति का उपार्जनों पर पूर्णतः आश्रित होता है, और जो और वो कौन होगा, जो शिक्षा तब तक प्राप्त करने वाला जब तक कि उसकी जो आयु है वो 21 वर्ष की नहीं हो जाती है, या फिर कोई अगर पुत्री है, डॉटर है, तो जब तक उसकी शादी नहीं हो जाती तो वह उस कुटुंब, उस फैमिली का हिस्सा माना जाता है। कोई भी शिशु जो मानसिक या शारीरिक या क्षति या असामान्यता के कारण दुर्बल है और बीमाकृत व्यक्ति के उपार्जनों पर पूर्णतः आश्रित होने का जहाँ तक कि वह संबंध है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कोई भी ऐसा बच्चा हो सकता है जिसकी आयु तो ज़्यादा हो गई है, लेकिन वो किसी भी ऐसे फिज़िकली या मेंटली एबनॉर्मलिटी की वजह से या फिर किसी इंजरी की वजह से जो हमारा इंश्योर्ड पर्सन है उसके ऊपर डिपेंड रहता है। और इसमें हमारे आश्रित डिपेंडेंट पेरेंट्स भी आते हैं, जिनकी की इनकम खुद के पास अपना कोई आय का साधन नहीं होता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि dependent parents whose income from all sources does not exceed such income as many uh, may be prescribed by the central government. और इसमें जो क्लॉज सिक्स है वो बात करता है in case the insured person is unmarried and his or her parents are not alive, a minor brother or sister wholly depend upon the uh, earning of the insured person. तो इस तरीके से ये छः uh, जो कैटेगरी बनाई गई है जो किसी भी फैमिली में पार्ट ऑफ फैमिली माना गया है जिन लोगों को। ये सब भी हो सकते हैं और इनमें से कुछ भी हो सकते हैं। अगली जो परिभाषा आती है वो फैक्ट्री यानी कि कारखाने की है। फैक्ट्री की परिभाषा में बताया गया है कि उसमें कौन इंक्लूड होता है। तो इसमें किसी भी गृह परिसर से अभिप्रेत है जिसमें जहाँ पर 10 या 10 से व्यक्तियों को नियोजित किया जाता है या किसी भी पूर्ववर्ती 12 महीने के किसी भी दिन पर मजदूरी पर नियोजित किया गया है जिसके विनिर्माण करने वाले किसी एक भाग में एक शक्ति की सहायता के बिना ही किया जा रहा है या साधारण तौर पर ऐसा किया जाता है। तो यहाँ पे 10 या 10 से अधिक व्यक्ति होने चाहिए। और जहाँ पर अगर व्यक्तियों की संख्या है वो 20 या उससे अधिक नियोजित किए जाते हैं या पूर्ववर्ती 12 महीने की किसी तिथि पर मजदूरी पर नियोजित किया गया है और जिसके विनिर्माण करने वाले किसी एक भाग में शक्ति की सहायता के बिना ही किया जा रहा है या साधारण तौर पर इस प्रकार किया जाता है, लेकिन खान अधिनियम जो माइंस एक्ट है 1952 का या एक रेलवे की छत्र छाया के प्रवर्तन के अधीन रहते हुए एक खान को सम्मिलित नहीं करता है। तो यहाँ पे इन दो चीज़ों को एक्सक्लूड कर दिया गया है। नेक्स्ट जो परिभाषा आती है वो कर, आती है इमीडिएट एम्प्लॉयर के बारे में कि अव्यवहित नियोजक कौन होता है। अव्यवहित नियोजक से आ, उसके द्वारा या उसके माध्यम से नियोजित कर्मचारियों के संबंध में वह व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने किसी ऐसे कारखाने या स्थापन के परिसर में जिसे यह अधिनियम लागू है या प्रधान नियोजक या उसके अभिकर्ता के पर्यवेक्षण के अधीन किसी ऐसे संपूर्ण काम के या उसके किसी भाग के निष्पादन का भार उसके ऊपर लिया है जो मामूली तौर पर प्रभा जो प्रधान नियोजक के कारखाने या स्थापन के काम का भाग है या जो ऐसे किसी कारखाने या स्थापन में किए जाने वाले काम का प्रारंभिक या उस कारखाने या स्थापन के नियोजन का आनुषंगिक है और इसके अंतर्गत वह व्यक्ति आता है जिसके द्वारा उस कर्मचारी की सेवाएँ जिसके साथ ऐसी सेवा संविदा उसने की हुई है, उसका प्रधान नियोजक और एक एक, और एक ठेकेदार को सम्मिलित करना है जो अस्थायी रूप से उधार पर या भाड़े पर दी गई है। तो यहाँ पे हमने आज कुछ परिभाषाएँ देखी। नेक्स्ट परिभाषा हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। धन्यवाद।